नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आव्यूह के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ऐसे प्रश्न जो राज्य बोर्ड में पिछले वर्ष आ चुके हैं। इसी प्रकार के प्रश्न आपको बोर्ड की परीक्षा में अक्सर देखने को मिलेंगे। वही प्रश्न हम यहाँ पे हल करेंगे, जिसमें से पहला प्रश्न हमने कुछ इस प्रकार से लिया है। यदि दो आव्यूह यहाँ पे दिए हैं जिसकी कोटि समान है और इस प्रश्न में कहा है कि दोनों आव्यूह समान है, तो यहाँ पे आपको x का मान ज्ञात करना है। क्या आप जानते हैं कि दो आव्यूह समान कब होते हैं? बताइए। आपको याद होगा कि कोई दो आव्यूह बराबर तब होते थे जब उनके संगत अवयव बराबर होते थे। आप यहाँ देख रहे हैं कि अगर यहाँ जीरो है तो यहाँ भी जीरो है, यहाँ वन है तो यहाँ भी वन है, यहाँ थ्री है तो यहाँ भी थ्री है। तो इसी तरीके से ये जो 2x होगा ये भी 2 के बराबर होना चाहिए, तभी तो दोनों आव्यूह बराबर होंगे, है ना। तो यहाँ आप 2x को जब 2 के बराबर रखेंगे तो इससे आपको x का मान क्या मिलेगा? एक मिलेगा। और हमें यहाँ पे x का मान ही तो चाहिए, इसका मतलब ये दूसरा विकल्प हमारा सही हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे आपको किस चीज की जानकारी होनी थी? अगर आपको यही नहीं पता कि दो आव्यूह बराबर कब होंगे तो आप कैसे निकालते कि x का मान क्या है, है ना। और कोई भी दो आव्यूह बराबर होने के लिए आप जानते हैं उनकी कोटि भी बराबर होनी चाहिए। ये बता ये बताइए, अगर इनकी कोटि बराबर नहीं होती, यहाँ पे एक पंक्ति और हो जाती, उसके कोई और मान ए बी हो जाते, तो ए बी की आप किसके साथ तुलना करते, है ना।
तो कोई भी दो आव्यूह बराबर होने के लिए उनकी कोटि भी बराबर होनी चाहिए और फिर उनके संगत अवयव की आप तुलना कर सकते हैं। तो ये तो बहुत सिंपल प्रश्न था। तो अगर यहाँ पे आपके पास कोई दो समीकरण भी बन जाए तो उन दोनों समीकरणों को हल करके भी आपको x या y या z किसी के भी मान निकालने के लिए आ सकते हैं। मतलब इस प्रकार के प्रश्न आपके पास घुमा फिरा के भी आ सकते हैं, राइट। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। इस प्रश्न में कहा है कि आव्यूह A बराबर वन फाइव सिक्स सेवन के लिए सत्यापित कीजिए कि A प्लस A का परिवर्त, या इसको A ट्रांसपोज भी बोलते हैं, A कॉम्प्लीमेंट भी कहते हैं, A डैश भी कह देते हैं। तो A प्लस A डैश एक सममित आव्यूह है। आपको A में उसका परिवर्त जोड़ना है और उसको सममित सिद्ध करना है, है ना। तो सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि सममित होता क्या है। अगर आपको यही नहीं पता कि सममित आव्यूह होता क्या है तो आप फिर क्या सिद्ध करोगे, है ना। तो सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि कोई आव्यूह सममित कब होता है, बताइए। अगर आपके पास कोई एक आव्यूह ए बी सी डी इस प्रकार से है तो ये सममित तब होगा जब इसका परिवर्त करने पर वापस यही आव्यूह मिल जाए। तो इसका मतलब ये कहना सही होगा कि इसके जो ये विकर्ण के अवयव होते हैं ये कैसे होने चाहिए, एक जैसे होने चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे हम इसको सिद्ध करेंगे कि a प्लस ए डैश सममित आव्यूह है या नहीं। आपको आव्यूह A दे रखा है वन फाइव सिक्स सेवन। तो ये बताइए A डैश का मान क्या आएगा इससे। A डैश मतलब A का परिवर्त। A के परिवर्त में पंक्ति स्तंभ में और स्तंभ पंक्ति में बदल जाते हैं। तो यहाँ पे ये जो पंक्ति के अवयव है वन फाइव ये स्तंभ में आ जाएंगे और दूसरी पंक्ति के अवयव सिक्स सेवन ये दूसरे स्तंभ में आ जाएंगे। ये जो आव्यूह बनी ये इस आव्यूह का परिवर्त है। अब हमें क्या निकालना है, हमें a प्लस ए डैश निकालना है। तो a प्लस ए डैश में हमें इन दोनों आव्यूह का योग करना होगा। अब ये बताइए इन दोनों आव्यूह का योग करके आपको क्या मिलेगा। वन का योग वन के साथ करेंगे तो दो मिलेगा, पांच और छह ग्यारह, छह और पांच ग्यारह, सात और सात चौदह। ठीक है, ये a प्लस ए डैश का मान आया। अभी सिर्फ इतना नहीं करना था हमें, हमें तो a प्लस ए डैश को सममित सिद्ध करना था ना। अभी तो हमने निकाला कि a प्लस ए डैश है, और कोई आव्यूह सममित कब होती है, कोई आव्यूह a सममित जब होगी जब a बराबर a का परिवर्त होगा। तो अब हमें इसका परिवर्त निकालना पड़ेगा। तो ये बताइए a प्लस ए डैश का परिवर्त क्या आएगा।
A प्लस ए डैश का परिवर्त मतलब इसका परिवर्त। तो इसका परिवर्त करके आपको क्या मिलेगा? इसका परिवर्त करके आप यहाँ पे स्तंभ को पंक्ति में और पंक्ति को स्तंभ में बदल देंगे। तो ये जो दो ग्यारह इस पंक्ति के अवयव थे, इस स्तंभ के बन गए और ग्यारह चौदह जो दूसरी पंक्ति के अवयव थे, अब वो दूसरे स्तंभ के अवयव बन गए। तो आप देख रहे हैं कि इसका परिवर्त करने के बाद भी हमें a प्लस ए डैश ही मिल रहा है है ना? तो मतलब इस आव्यूह का परिवर्त इसी आव्यूह के बराबर है। अतः a प्लस ए डैश क्या है? अतः a प्लस ए डैश एक सममित आव्यूह है। ठीक है? हमें सममित आव्यूह तो सिद्ध करना था। तो बस हमारा एक छोटा सा काम ये था कि पहले हमें a प्लस ए डैश का मान निकालना था और उसके बाद उसको सममित सिद्ध करना था। तो सबसे पहले तो आपको सममित की परिभाषा ही पता होनी चाहिए कि कोई आव्यूह सममित कब होगी। तो आपको पता था कि a बराबर a डैश होगा तो कोई आव्यूह सममित होगी। तो यहाँ आपने आव्यूह a प्लस ए डैश का मान निकाला, उसका परिवर्त किया, वो उसी आव्यूह के बराबर आ गया तो ये वाली आव्यूह कैसी हो गई? सममित हो गई। ठीक है? इस प्रश्न में आपको दो आव्यूह ए और बी दी गई है और आपको ए बी का मान निकालना है। ए बी का मान निकालना है मतलब दोनों आव्यूह का गुणनफल करना है है ना? तो दोनों आव्यूह का गुणनफल कैसे करेंगे? तो यहाँ पे हम आव्यूह ए और बी का गुणनफल करेंगे। तो गुणनफल करने के लिए पहले हमें क्या करना होता है? किन्हीं दो आव्यूहों को गुणा करने के लिए आपको देखना होगा कि वो आव्यूह गुणा होने के बाद किस कोटि की बनेगी। कैसे पता करते हैं? आव्यूह ए किस कोटि की आव्यूह है? टू क्रॉस टू की। और आव्यूह बी वो भी टू क्रॉस टू की। ठीक है? तो सबसे पहले तो आपको ये पता होगा कि किन्हीं दो आव्यूहों का जो गुणनफल है वो तभी संभव होता है जब ये दोनों समान होते हैं। मतलब पहले आव्यूह की स्तंभों की संख्या और दूसरे आव्यूह की पंक्तियों की संख्या समान होती है तो ही उनका गुणनफल संभव होता है। यहाँ पे समान है तो मतलब गुणनफल तो हो जाएगा, लेकिन गुणा होने के बाद हमें किस कोटि की आव्यूह मिलेगी? हमें टू क्रॉस टू कोटि की आव्यूह मिलेगी। आपको देखना है कि पहले आव्यूह की कितनी पंक्ति है और दूसरे आव्यूह में कितने स्तंभ है। तो इस कोटि की हमारे पास गुणनफल आव्यूह मिलने वाली है। तो यहाँ पे जो हमें आव्यूह मिलेगी वो टू क्रॉस टू कोटि की मिलेगी, ठीक है? अब ये जो टू क्रॉस टू कोटि की आव्यूह मिलेगी, इसके हम अवयव के नाम देते हैं। माना पहला अवयव रहेगा ए वन वन, दूसरा A one two, A two one और ए टू टू, ठीक है? अब क्या करना है, हमें ये अवयव के मान निकालने हैं। सबसे पहले हम निकालेंगे ए वन वन का मान।
ए वन वन का मान मतलब पहली पंक्ति और पहला स्तंभ, ठीक है? तो इसकी पहली पंक्ति क्या है? ज़ीरो और माइनस वन। और इसका पहला स्तंभ क्या है? थ्री और ज़ीरो, राइट? तो पहले को पहले के साथ गुणा करोगे और दूसरे को दूसरे के साथ गुणा करोगे और उनको जोड़ दोगे। पहले को पहले के साथ गुणा करोगे मतलब ज़ीरो इंटू थ्री करना है, ठीक है? दूसरे को दूसरे के साथ गुणा करोगे मतलब माइनस वन इंटू ज़ीरो करना है और फिर उनको जोड़ दोगे तो कितना आ जाएगा? ज़ीरो प्लस ज़ीरो बराबर ज़ीरो। तो अब इन्हीं सब कैलकुलेशंस को हम डायरेक्ट करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे जो ए वन वन का मान आया है वो आया है ज़ीरो। अब ए वन टू के मान के लिए हम पहली पंक्ति और दूसरे स्तंभ की गणना करेंगे। पहली पंक्ति और दूसरा स्तंभ मतलब ज़ीरो को पाँच से गुणा करेंगे तो ज़ीरो प्लस माइनस वन को ज़ीरो से गुणा करेंगे तो ज़ीरो, राइट? फिर ए टू वन के लिए दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, तो दूसरी पंक्ति है ये और पहला स्तंभ है ये। तो ज़ीरो को थ्री से गुणा किया तो ज़ीरो और टू को ज़ीरो से गुणा करने पर ज़ीरो, राइट? अब टू टू मतलब कि दूसरी पंक्ति और दूसरा स्तंभ, ज़ीरो को फाइव से गुणा करने पर ज़ीरो और टू को ज़ीरो से गुणा करने पर ज़ीरो। तो जो आपको यहाँ पे इसकी परिणामी आव्यूह मिली वो एक शून्य आव्यूह मिली, राइट? इन दोनों का जो गुणनफल आएगा मतलब ए बी का जो मान आएगा वो एक शून्य आव्यूह आएगा, ठीक है? तो ये तो बहुत ही सिंपल प्रश्न आ रखा है आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में। यहाँ पे टू क्रॉस टू की जगह थ्री क्रॉस थ्री की भी मैट्रिक्स आ सकती थी, है ना? टू क्रॉस थ्री की भी आ सकती थी, मतलब अलग अलग कोटि की आव्यूह आपको मिल सकती थी और उनके गुणनफल आपको करने के लिए आ सकते थे। ये तो बहुत ही आसान प्रश्न था। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। इस प्रश्न में आपको प्रारंभिक संक्रियाओं के प्रयोग से दी गई आव्यूह का व्युत्क्रम ज्ञात करना है। आप जानते हैं कि संक्रियाओं के प्रयोग से आव्यूह का व्युत्क्रम कैसे निकालते हैं। यहाँ पे हम a बराबर आई ए रखते हैं और संक्रियाएँ लगाकर इस a को आई बनाने का प्रयास करते हैं। कैसे, चलिए देखते हैं। यहाँ पे हमने a की जगह पर इस आव्यूह को रख दिया है, आई की जगह पर ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स जो तत्समक आव्यूह होती है उसका मान रखा है और इस ए को ऐसा ही छोड़ दिया। अब हमारा प्रयास क्या रहेगा कि संक्रियाओं द्वारा इस वाले आव्यूह को हमें तत्समक आव्यूह बनाना है। तो तत्समक आव्यूह बनाने के लिए आप मुझे बताइए इसमें सबसे पहले क्या संक्रिया लगाए कि इस चार को हम एक बना सके। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर हम इसमें स्तंभ की संक्रिया लगाएँगे तो हमें इन दोनों को इंटरचेंज कर देना चाहिए, बदल देना चाहिए, जिससे कि फिर फाइव माइनस फोर वन हो जाएगा, या फिर इसको चार से भाग कर दिया जाए। तो बताइए क्या करें।
ऐसा करते हैं, वीडियो को पॉज करके पहले अपने तरीके से इसको करिए, क्योंकि संक्रियाएँ यहाँ पे बहुत तरीके से लगाई जा सकती है है ना? ज़रूर थोड़ी है कि आप मेरे ही तरीके से करोगे। आप अपने तरीके से कीजिए और फिर देखिए कि परेशानी कहाँ आ रही है, कहाँ पे आपको दिक्कत आ रही है, और अगर पूरा हल हो जाता है तो हम दोनों का आंसर मैच होता है या नहीं, ठीक है? पहले आप इसको हल कीजिए और उसके बाद अपना आंसर इससे मैच कीजिएगा। तो यहाँ पे मैं इस पहली पंक्ति को चार से भाग कर रही हूँ। तो इसके लिए यहाँ पे संक्रिया लिखेंगे R1 change to R1 upon four मतलब पहली पंक्ति को चार से भाग करने पर। तो पहली पंक्ति को चार से भाग करके यहाँ आएगा एक और ये हो जाएगा पांच बटा चार। और दूसरी पंक्ति में कोई चेंजेस नहीं आएंगे, ये ऐसा की ऐसी लिखी जाएगी। और जो संक्रिया आपने इस आव्यूह में लगाई है वही संक्रिया इस आव्यूह में भी लगेगी, तभी तो ये ए इनवर्स बनेगी, है ना। तो यहाँ पे ये हो जाएगा एक बटा चार और जीरो को चार से भाग करने पर हमें जीरो ही मिलेगा और दूसरी पंक्ति ऐसी की ऐसी रहेगी। इतना ठीक है। अब वन के बाद हमें इन दोनों को जीरो बनाना है इस वन की मदद से। तो इसको जीरो बनाने के लिए आप क्या कर सकते हो, R two change to R two minus two R one करेंगे। इस एक को दो से गुणा करके इसमें से घटा देंगे, है ना, two minus two into one, मतलब इस एक को दो से गुणा करके इससे घटा देंगे तो टू माइनस टू जीरो बन जाएगा। ये तो हो जाएगा जीरो इससे, ठीक है। तो ये संक्रिया लगा के पहली पंक्ति तो ऐसी की ऐसी आ जाएगी और दूसरी पंक्ति हो जाएगी R two minus two R one, मतलब टू माइनस टू जीरो और three minus two into five upon four, two R one है ना, तो टू से फोर कैंसिल किया टू, तो three minus five upon two कितना हो जाएगा वन अपॉन टू, यहाँ आ गया वन अपॉन टू, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे ये वन बाय फोर आएगा, ये जीरो आएगा। R two minus two R one मतलब कि zero minus two into one by four, इसको आप कैंसिल करोगे तो माइनस वन बाय टू आ जाएगा और ये वन माइनस जीरो यहाँ पे वन ही रहेगा, राइट। अब क्या करना है, अब दूसरे स्तंभ के इस अवयव को वन बनाना है। इसको वन बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, दो से गुणा कर दे। तो हम ऐसा कर सकते हैं कि इस R2 को दो से गुणा कर सकते हैं जिससे कि ये वन बन जाए, ठीक है। तो यहाँ पे हम संक्रिया लिखेंगे R2 change to two R two, इससे यहाँ पे वन बन जाएगा ना। तो संक्रिया हम लगा रहे हैं R2 पे, R1 में कोई बदलाव नहीं आएगा, तो ये वन और फाइव बाय फोर तो हम ऐसा का ऐसा लिख सकते हैं, और इसको दो से गुणा करेंगे तो टू जीरो हो जाएगा जीरो और one by two into two हो जाएगा वन। हमने ये सब वन बनाने के लिए तो किया था।
अब सेम यहाँ पे करेंगे तो पहली पंक्ति तो ऐसी की ऐसे ही आ जाएगी, वन बाय फोर और ज़ीरो। इसको दो से गुणा करने पर यह आएगा माइनस का वन और ये हो जाएगा one into two two, right. अब लास्ट काम हमारा बचा इसको ज़ीरो बनाना। अब फाइव अपॉन फोर को ज़ीरो बनाने के लिए अगर हम R one change to R one minus five by four R two करें तो इसको फाइव बाय फोर से मल्टीप्लाई करके इसमें से माइनस कर दे तो ये ज़ीरो बन जाएगा ना। तो यही काम हम यहाँ पे करेंगे। तो ये हो जाएगा वन माइनस ज़ीरो को किसी से भी गुणा करो ज़ीरो रहेगा तो वन माइनस ज़ीरो वन रहेगा, ये ज़ीरो हो जाएगा और दूसरी पंक्ति बदलेगी नहीं, ऐसी की ऐसी रहेगी। यही संक्रिया हम यहाँ पे भी लगाएँगे तो आर वन मतलब कि one upon four minus five upon four R two, R two में था माइनस का वन, इसको हल करेंगे तो ये होगा one upon four minus minus plus five upon four, तो सिक्स अपॉन फोर मतलब कि थ्री अपॉन टू आ जाएगा इसका आंसर। तो इसका पहला अवयव बना थ्री अपॉन टू। फिर दूसरे अवयव के लिए R one minus R one का अवयव था zero minus five upon two R two, R two का अवयव था टू, इसको कैंसिल किया तो आया माइनस फाइव अपॉन टू और ये जो are to है ये ऐसी की ऐसी रहेगी माइनस वन और टू। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये वाली जो आव्यूह थी ये आई बन चुकी है और ये ए इनवर्स हो जाएगी। तो यहाँ से इसकी व्युत्क्रम आव्यूह ज्ञात करने के लिए कहा था आपसे, तो आप उत्तर देंगे अतः ए इनवर्स बराबर ए इनवर्स का मान क्या आएगा, ये वाली आव्यूह, ठीक है। तो इस प्रकार से किसी भी आव्यूह का व्युत्क्रम निकालने के लिए आपको दे दिया जाए तो आप संक्रियाओं की मदद से आव्यूह का व्युत्क्रम बहुत आसानी से निकाल सकते हो, मुझे ऐसा लगता है, राइट। और जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पे रॉ ऑपरेशन ही लगाए, पंक्ति संक्रिया ही लगाए, आप यहाँ पे स्तंभ की संक्रिया भी लगा सकते हैं। जैसा आपको सही लगे आप वैसा कीजिए, बस अरेंजमेंट आपकी सारी सही होनी चाहिए, कैलकुलेशन सारी सही होनी चाहिए, राइट। यहाँ पे व्युत्क्रम दिया था टू क्रॉस टू आव्यूह का निकालने के लिए, है ना। ये दो क्रॉस दो कोटि के आव्यूह का व्युत्क्रम निकालने के लिए दिया था, जो कि बहुत जल्दी से हो गया और बहुत आसानी से हो गया। तो इस प्रकार से आपको इससे ज्यादा कोटि के आव्यूह का भी व्युत्क्रम निकालने के लिए दिया जा सकता है, थ्री क्रॉस थ्री का भी दिया जा सकता है। तो चलिए हम एक उदाहरण थ्री क्रॉस थ्री का करते हैं। यहाँ पे एक आव्यूह दी है थ्री क्रॉस थ्री कोटि की और इसका व्युत्क्रम आपको निकालना है। तो प्रोसीजर तो वही रहेगा कि आपको पहले a बराबर आई ए रखना है और यहाँ पे इस a को i बनाना है, मतलब ये वाला जो आव्यूह a है इस पे संक्रियाएं लगा के इसको तत्समक आव्यूह बनाना है, है ना।
तो यहाँ पे हमने इस ए की जगह पर आव्यूह ए रखी है और इस आई की जगह पर तत्समक आव्यूह रख दी है। अब हम यहाँ पे कोशिश करेंगे कि इसको तत्समक आव्यूह बना दिया जाए। तो ये बताइए कि तत्समक आव्यूह बनाने के लिए सबसे पहले तो मैं यहाँ पे वन बनाऊँगी, ठीक है ना? तो वन बनाने के लिए हम यहाँ पे क्या संक्रियाएँ लगा सकते हैं, बताइए। हम दो तरीके के काम यहाँ पे कर सकते हैं। एक तो ये कि पहले इस वाली पंक्ति और इस वाली पंक्ति को बदल दें, जिससे कि फाइव ऊपर चला जाए और टू नीचे आ जाए, और फिर मैं फाइव को माइनस कर सकती हूँ टू को दो से गुणा करने के बाद, है ना? एक काम तो ये हो सकता है। और दूसरा ये हो सकता है कि पूरे की पूरी पंक्ति को दो से भाग कर दिया जाए। तो बताइए क्या करें? मुझे लगता है काफ़ी बच्चे सोच रहे होंगे कि बेहतर होगा कि हम इस पंक्ति को बदल के करें, क्योंकि जब यहाँ पे भाग में करके यहाँ पे फ्रैक्शन बन जाता है, यहाँ पे कोई भिन्न बन जाता है तो उसको हल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हम अवॉइड करते हैं कि यहाँ पे कोई फ्रैक्शन वाली फॉर्म बने। तो पहले हम ऐसा करते हैं कि इन दोनों पंक्तियों को आपस में बदल देते हैं। तो सबसे पहले हम कर रहे हैं R one interchange R two. R one और are to दोनों पंक्तियों को हम आपस में बदल रहे हैं, ठीक है? इन दोनों पंक्तियों को बदलने पर यहाँ पे पहली पंक्ति के अवयव हो जाएँगे फाइव वन ज़ीरो और दूसरी पंक्ति के अवयव हो जाएँगे टू ज़ीरो माइनस वन और तीसरी पंक्ति ऐसी की ऐसी रहेगी ज़ीरो वन थ्री, ऐसा ही होगा। और जो संक्रिया हमने इस वाले अवयव में लगाई है वही संक्रिया इसमें भी लगाएँगे। तो यहाँ पे पहली पंक्ति के अवयव अब ये वाले हो जाएँगे ज़ीरो वन ज़ीरो और दूसरी पंक्ति के अवयव हो जाएँगे वन ज़ीरो और ज़ीरो और तीसरी पंक्ति के अवयव ऐसे के ऐसे रहेंगे ज़ीरो ज़ीरो वन। ठीक है इतनी बात। अब क्या करना है, इसको वन बनाना है। तो इसको वन बनाने के लिए हम कर सकते हैं R one change to R one minus two R two, है ना? Are to को दो से गुणा करके फिर आर वन में से हम माइनस कर सकते हैं। तो इस संक्रिया की मदद से आपको पहली पंक्ति मिलेगी फाइव माइनस फोर हो जाएगा ये वन, वन माइनस ज़ीरो हो जाएगा वन और zero minus two into minus one तो ये हो जाएगा टू, ठीक है? और ये जो दूसरी पंक्ति है ये ऐसी की ऐसी रहेगी टू ज़ीरो माइनस वन और तीसरी पंक्ति ज़ीरो वन थ्री ये भी ऐसी की ऐसी रहेगी, ठीक है? अब हम आते हैं इस वाले आव्यूह में। यहाँ पे R one minus two R two करना है तो zero minus two into one कितना हो जाएगा? माइनस का two, one minus zero one और ज़ीरो माइनस ज़ीरो ज़ीरो और are to और आर थ्री में कोई बदलाव नहीं आएगा। इन दोनों पंक्तियों को हम ऐसा का ऐसा लिख देंगे। तो सबसे पहला काम हमारा हो गया है, इस वाले अवयव को एक बना दिया। अब तत्समक अवयव बनाने के लिए हमें ये वाला अवयव ज़ीरो बनाना है। तो इस वाले अवयव को ज़ीरो बनाने के लिए हम यहाँ पे क्या संक्रिया लगा सकते हैं?
क्या हम ऐसा कर सकते हैं? R2 को R1 के दुगने से माइनस कर दे। मतलब यहाँ पे अगर हम ये संक्रिया लगाए R2 change to R2 minus two R one तो इस दो को ज़ीरो बनाया जा सकता है ना? ये दो, इस दो से माइनस होके ज़ीरो बन जाएगा, है ना? तो संक्रिया लगा रहे हैं हम R2 पर R1 ऐसी की ऐसी रहेगी, one one two R three ऐसी की ऐसी रहेगी, ज़ीरो वन थ्री बदलेगा कौन? R2 R2 minus two R one तो टू माइनस टू ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो माइनस टू तो क्या आएगा? माइनस का टू और minus one minus two into two मतलब कि माइनस वन माइनस फोर ये हो जाएगा माइनस का फाइव। ठीक है? यही संक्रिया हम इसमें भी लगाएँगे। तो यहाँ पे R1 भी नहीं बदलेगी और R3 भी नहीं बदलेगी। तो ये दोनों तो हमने ऐसे के ऐसे लिख दी। अब बदलेगा कौन? R2 one minus two into minus two तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस तो वन प्लस फोर हो जाएगा फाइव। फिर ज़ीरो माइनस टू माइनस का टू और ज़ीरो माइनस ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, राइट? अब ये वाली पंक्ति तो तत्समक आव्यूह से मिल गई। अब हमें क्या करना है, इस माइनस टू को वन बनाने की कोशिश करनी है। इस माइनस टू को वन कैसे बनाया जा सकता है, बताइए। अगर हम एक संक्रिया लगाएँ R2 change to, इसको हम लिख सकते हैं minus R two minus R three, ठीक है। माइनस are to इसलिए कि ये प्लस का टू बन जाए और माइनस आर थ्री मतलब कि टू माइनस वन वन हो जाए। और ये ज़ीरो वाली टर्म्स तो बदलेंगी ही नहीं, तो यहाँ पे इसमें भी कोई अंतर नहीं आएगा। तो इसको आप लिख सकते हैं, जो हमें संक्रिया लगानी है are to में लगानी है तो आर वन भी नहीं बदलेगा और आर थ्री भी नहीं बदलेगा। सिर्फ़ हम यहाँ पे संक्रिया are to पे लगाएँगे, माइनस का are to मतलब कि minus zero minus zero zero, plus two minus one plus one, plus five minus three, तो ये हो जाएगा प्लस का टू। ठीक इसी तरीके से यहाँ पे करेंगे, पहली पंक्ति और तीसरी पंक्ति में कोई बदलाव नहीं आएँगे। हम यहाँ पे संक्रिया लगाएँगे दूसरी पंक्ति में, minus five minus zero minus का five, zero minus minus two plus two, zero minus one, तो ये हो जाएगा माइनस का वन। ठीक है, अब क्या करना है, अब इन दोनों को ज़ीरो बनाएँगे इस वन की मदद से। तो यहाँ पे हम दो संक्रियाएँ एक साथ लगा सकते हैं, R one change to R one minus R two और R three change to R three minus R two. ठीक है, उससे इन दोनों को ज़ीरो बनाया जा सकता है।
तो अब जो संक्रिया लगेगी वन और थ्री में लगेगी तो R one minus R two मतलब वन माइनस वन हो जाएगा one one minus one zero, two minus two zero. ये दूसरी पंक्ति में कोई बदलाव नहीं होंगे। और तीसरी पंक्ति zero minus zero zero, one minus one zero और थ्री माइनस टू वन। इसी तरीके से हम यहाँ पे करेंगे। ये होगा R one minus R two मतलब minus two minus minus five मतलब माइनस टू प्लस फाइव, ये हो जाएगा थ्री, वन माइनस टू मतलब ये हो जाएगा माइनस वन और ज़ीरो माइनस माइनस वन तो ज़ीरो प्लस वन हो जाएगा वन। Are to में कोई बदलाव नहीं आएँगे, ये ऐसा कैसा रहेगा। और आर थ्री में ज़ीरो माइनस माइनस फाइव मतलब कि zero plus five five, zero minus two हो जाएगा ये, और वन माइनस माइनस वन मतलब कि वन प्लस वन टू हो जाएगा। क्लियर है इतनी बात? अब क्या रह गया? ये पूरी की पूरी तत्समक आव्यूह बन जाए अगर यहाँ पे ज़ीरो बन जाए। तो यहाँ पे एक संक्रिया और लगानी है इसको ज़ीरो बनाने के लिए, तो हम कर सकते हैं R two change to R two minus two R three. इससे क्या होगा? ये ज़ीरो बन जाएगा, है ना? तो ये संक्रिया लगाने के बाद हमें कौन सी आव्यूह मिलेगी? ये जो पहली पंक्ति है ये ऐसी की ऐसी आएगी वन ज़ीरो ज़ीरो, और आखिरी पंक्ति भी ऐसी की ऐसी आएगी ज़ीरो ज़ीरो वन। हमें are to को बदलना है, R two minus two R three करना है ना, तो ज़ीरो माइनस ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, वन माइनस ज़ीरो ये भी वन हो जाएगा, और टू माइनस टू हो जाएगा ये, तो टू माइनस टू कितना हो जाएगा? ज़ीरो। और यही संक्रिया हम यहाँ लगाएँगे तो पहली पंक्ति ऐसी की ऐसी आएगी और तीसरी पंक्ति भी ऐसी की ऐसी आएगी, और यहाँ पे ये वाली पंक्ति क्या हो जाएगी? Minus five minus two into five, तो माइनस फाइव माइनस टेन ये हो जाएगा माइनस का फिफ्टीन, फिर two minus two into two, two two सा फोर, ये माइनस का टू माइनस से मल्टीप्लाई होके प्लस का टू होगा, और ये हो जाएगा टू प्लस फोर सिक्स, और minus one minus two into two, two two सा फोर माइनस वन माइनस फोर ये हो जाएगा माइनस का फाइव। तो ये जो आव्यूह बनी हमारी, यहाँ पे तत्समक आव्यूह बन गई, और हमें चाहिए था आव्यूह ए का व्युत्क्रम, तो यहाँ पे जो ए का व्युत्क्रम होगा वो कौन सी आव्यूह होगी? वो ये वाली आव्यूह होगी। तो आप यहाँ पे उत्तर देंगे अतः ए इनवर्स बराबर ये वाला आव्यूह, ठीक है।